My dear lovely kids, how are you all? I hope you all are fit, fine and very happy at your home. Well, हम इतना सारा कुछ लर्न कर चुके हैं, इतनी सारी स्पेलिंग्स हमने लर्न कर ली है और अब तो हम इतने इंटेलिजेंट हो गए हैं कि हम वर्ड भी फॉर्मेट कर सकते हैं। That means हम स्पेलिंग बनाकर वर्ड क्रिएट कर सकते हैं। क्या बात है मेरे प्यारे बच्चे, सारे बच्चे बहुत इंटेलिजेंट हो गए हैं। वेरी गुड भाई। अब क्या करना है आज देखते हैं। Write the word on the line below. यहाँ पे उन्होंने फिर से हमको लेटर्स दे दिए हैं। ये देखो, ये लेटर्स दिख रहे हैं, ये उन्होंने हमको फिर से लेटर्स दे दिए हैं और अब हमको यहाँ पर उन लेटर्स से मिलाकर वर्ड बनाना है और लिखना है। ठीक है, तो लिखना शुरू करें। चलो भाई, B A double L ball. पहचान में आ रहा था आपको? ये हो गया मेरा B A double L ball. Ball से तो हम सभी खेलते हैं, है ना? अच्छा, अब क्या है? वेल, इससे भी हमको वर्ड्स बनाने हैं। कौन कौन से वर्ड्स बनेंगे? रोज़ सुबह सुबह घर वाले जब भी जितने भी बड़े लोग हैं, मम्मी पापा, दादा दादी या नाना नानी, वो सब नाश्ते के साथ क्या पीते हैं, या फिर रोज़ शाम को क्या पीते हैं, या फिर जब कोई हमारे घर आता है तो हम उसको क्या सर्व करते हैं? यस, चाय। चाय को इंग्लिश में कहते हैं टी ई ए। ये हुआ टी। ओके, ये तो हो गई हमारी चाय। लेकिन हम इसी इन्हीं लेटर्स से एक और वर्ड बना सकते हैं। पता है कौन सा? भाई चाय के साथ क्या खाते हो? खाने को इंग्लिश में कहते हैं ई ए टी। हो गया हमारा एक और वर्ड। वाह, क्या बात है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है हमारे पास? डी है, ओ है, जी है। हमारे पास जी है, ओ है, डी है। कुछ बनेगा? यस, बनेगा डी। ये हमने लिख दिया यहाँ पर डी, यहाँ पर हमने जी लिख दिया। G O D God and D O G dog. We have got two words from these three letters. Okay, चलो और देखते हैं और क्या बनता है।
हम्म अब क्या है? ओ आर डी ओ ये कोई ऑर्डो जैसा तो कोई वर्ड नहीं होता। फिर क्या होता है? फिर क्या होता है? वर्ड होता है दरवाजे वाला D double O R. We have got door from O R D O. Then the next one is, well अब हम इससे बनाते हैं, क्या बनेगा? B C M O, B O M C ना, बी सी। अरे भाई रोज़ तैयार होते टाइम हमको सी ओ एम बी करना पड़ता है ना, क्या? कॉम, that means कंघी या कंघा। तो ये हो गया हमारा एक और word. Now we have something, क्या है ये? C L O K no, C K O L no, L O K C no, L O C K, it's lock. Lock means ताला। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? पी एम ए एल, ये कोई वर्ड है क्या? No. P A L M, ये कोई वर्ड है क्या? Yes. P O P A L M, palm, that means palm means हथेली या पंजा। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है? T I T no, T E no. अरे क्या बनेगा भाई? ये तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि ये वर्ड बन गया है, K I T E, kite. Kite means पतंग, सबको पसंद है पतंग। अब नेक्स्ट वर्ड क्या है? एस है, आर है, ई है और ओ है, इसको मिलाकर क्या वर्ड बनेगा? यस, इससे मिलेगा S O R E, sore. Okay, sore means होता है दर्द वाला। कभी-कभी जब गले में दर्द होता है ना, किसी, जब हम ठंडा खा लेते हैं, जैसे कि आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक या कुछ खट्टा खा लेते हैं, नींबू, इमली जैसी कोई चीज़, तो हमको सोर थ्रोट हो जाता है। That means हमारे गले में दर्द होता है। ये हो गया हमारा एक word. Well, we can find another word from these letters, that is R O S E, rose. R O S E, rose, that means gulab.
तो आज हमने बहुत सारे लेटर्स से बहुत सारे न्यू वर्ड्स बनाना सीखा, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चे बहुत इंटेलिजेंट हो गए हैं। तो अब आप मुझे हेल्प करेंगे कि क्या आपको इन्हीं लेटर से कोई और वर्ड्स भी मिलते हैं? अगर मिल जाए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Okay, bye bye.